एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है आज हम खजियार, डलोजी तता धर्मशला टूर के बारे में बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में स्थित खजियार देश का एक प्रमुक परेटन स्थल है खजियार को मिनी स्विट्जरलेंड के नाम से देश ही नहीं अपी तो दुनिया में जाना जाता है यदि आप खजियार गुमने की योजना बना रहे हैं तो खजियार के से पहुँचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है गोरतलबे की खजियार तक सीधी रेल से वा नहीं है खजियार के सबसे निकट का रेलवे स्टेशन पंजाब राज्जिका पठानकोर्ट रेलवे स्टेशन है पठानकोर्ट तक देश के सभी बड़े शेहरों से सीधी रेल से वा उपलब दे इसलिए यदि आपको खजियार आना है तो सबसे पहले आपको अपने ग्रह नगर से पठान कोट तक ट्रेन से आना पड़ेगा पठान कोट रेल्वे स्टेशन पर उतरने के बाद आपको रेल्वे स्टेशन के भार से ही खजियार जाने के लिए टेक्सियां मिल जाएंगी आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप लगजरी टेक्सी बुक करेंगे तो किराया साड़ी तीन हजार रुपे के करीब पड़ेगा एक बात ध्यान में रखें कि आप अपने शहर से पठान कोट आने के लिए एसी ट्रेन का चेहन कीजिए जो आप को पठान कोट दिन में छोड़ दे इससे सबसे बड़ा फाइदा यह होगा कि आप शाम होने से पहले खजियार पहुंच जाएंगे तता शाम के समय खजियार की अपरतिम सुंदर्ता का लुत्व उठा पाएंगे तता शाम के समय खजियार का संसिट देख पाएंगे अब आपके मन में ये सवाल उत्पन हो रहा होगा कि खजियार की जगए डलोजी में क्यों न रुका जाए क्योंकि डलोजी खजियार के पास ही है तता बड़ा शेहर भी है इसका जवाब यह है कि खजियार में आपको होटल बहुत सस्ते मिलेंगे तता डलोजी से खजियार आने तता जाने में आपका समय भी बहुत ज़्यादा खराब होगा टेक्सी का किराया भी ज़्यादा लगेगा तदा खजियार घुमने का आपको ज़्यादा समय भी नहीं मिलेगा इसलिए हमारा सजेशन है कि आप खजियार में ही रुकिएगा आप खजियार में होटल दो दिन के लिए अनलाइन बुक कीजिएगा क्योंकि खजियार को अच्छे से एक्स्प्लोर करने में आपको इतना समय तो लगेगा ही लगेगा आप पठान कोर्ट से टेक्सी से लगबग शाम को पांच बजे तक खजियार पहुँच जाएंगे आप होटल खजी जील के पास ही लीजेगा ताकि आप 5-10 मिनट में खजियार के मेदान तता जील तक पहुँच जाएं आप अपने होटल में चेक-इन कीजिए तता चाए काफी पीने के बाद आप होटल से बाहर खजियार घुमने पेदल निकल जाईए तता खजियार जील के पास बेटकर संसेट का आनल लीजिए अंधेरा होने के बाद आप खजी जील के पास ही स्थित किसी रेस्टोरेंट में केंडल लाइट डिनर करें आप चाहें तो अपनी होटल में भी डिनर कर सकते अगले दिन आप सुभा के ब्रेकफास्ट अपनी होटल के कमरे में बालकनी अथवा ब्रेकफास्ट एरिया में देवदार के पेड़ों तथा वादी को देखते वे करें इसके बाद आप तयार होकर खजी जील तथा खजियार के मेदान में आ जाएं तथा महा होने वाली एक्टिविटीज को अपने बच्चों तथा अपने परिवार के साथ इंजोई करें आप यहाँ फ्लाइंग फॉक्स एडवेंचर स्पोर्ट्स का भी आनन लीजिएगा जिसमें आपको रस्स से बांद कर देवदार के पेडों के बीच जुलाए जाता है आप एडवेंचर जॉर्बिंग बॉल, होर्स राइडिंग तथा पेराग्लाइडिंग का भी आनन लीजिएगा पेराग्लाइडिंग का रेट बहुत जादा बताय जाता है इसलिए पेराग्लाइडिंग कराने वालों से आपको जबरजस्त बारगेनिंग करनी पड़ेगी अनिथा ये लोग आपको लूट लेंगे एक बात आप हमेशा याद रखेगा कि आप खजी जिल तता खजियार के मेदान के पास जो पानी पूरी नूडल्स तता चाट के ठेले लगे होते हैं वहां से कुछ भी मत खाईएगा क्योंकि वह बहुत अनाइजिनिक होता है क्योंकि यह ठेले खजियार गाओं के लोग ही लगाते हैं तता वह लोग साफ सफाई का बहुत कम ध्यान रखते हैं इसके चलते फूड पॉजिनिंग की बहुत ज़्यादा संपावना रहती है यदि आप बीमार पढ़ जाएंगे तो आपकी पूरी ट्रिप खराब हो जाएगी यदि आपको कुछ खाने का मन करें तो आप पेकेड बंद खादे सामागरी अधवा खजियार झहिल के पास के रेस्टोरेंट में लंज कर सकते हैं क्योंकि यहाँ का खाना आपको बीमार नहीं करेगा लंज करने के बाद आप खजी नाग टेंपल देखने चाएं खजी नाक टेंपल देखने के बाद आप शंकर भगवान का मंदिर देखने जाएं यहां भगवान शिवजी की 85 फीट की विशाल प्रतिमा इस्थापी थे जो हिमाचल प्रदेश में सबसे उची शिवजी की प्रतिमा है इसके बाद आप गोल्डन देवी टेंपल विजिट करें गोल्डन देवी टेंपल देखने के बाद आप वापस खजी लेक पर आ जाएं तथा अपनी शाम खजी लेक पर इबिताएं इसके बाद आप रात का डिनर अपनी होटल में करें तथा रेस्ट करें इस प्रकार खजी यार में आपका दूसरा दिन समाप्त होता है अगले दिन आप अपनी होटल में ब्रिकफास्ट करें इसके बाद आप होटल से या खजी लेक के पास इस्ति टेक्सी स्टेंड से डलोजी के लिए टेक्सी बुक करें इसके बाद आप अपने होटल से चेक आउट करें खजियार से डलोजी तक की दूरी केवल 24 किलोमेटर है खजियार से डलोजी तक का टेक्सी का किराया लगपक 500 रुपे से 700 रुपे की बीच पड़ेगा आपका टेक्सी वाला आपको रास्ते में साइट सींग कराता हुआ आपको डलोजी में आपकी होटल में छोड़ देगा डलोजी में आप अपनी होटल में चेक इन करें तता होटल में ही लंच करें इसके बाद आप पेदल ही डलोजी घुमने के लिए निकल जाईए तथा पेदल पेदल गांधी चोक तथा डलोजी का मॉल रोड देखें आप चाहें तो यहाँ शॉपिंग का आनन्द भी ले सकते हैं यदि आपको शॉपिंग करनी है तो आप तिब्बती बाजार जरूर जाईएगा इसके बाद आप सेंट जॉन चर्च विजिट करें सेंट जॉन चर्च के पुराने पुस्तकालाय में दुरलब तस्वीरे और कई पुरानी किताबे हैं यह चर्च डलोजी के गांधी चोक के पास ही स्थित है इसके बाद आप गांधी चोक पर ही किसी अच्छे रेस्टोरेंट में अथवा अपनी होटल में डिनर करें तथा अपनी होटल में आकर रेस्ट करें इस प्रकार आपके ट्रिप का तीसरा दिन समाप्त होता है चोथे दिन आप अपनी होटल में ब्रेक्फास्ट करें तथा डल होजी के आसपास की टूरिस्ट प्लेसेस घूमने के लिए अपनी होटल से अथवा गांधी चोक से टेक्सी बुक करें टेक्सी का किराया लगबग 1500 रुपे लगेगा डल होजी में आप लक्ष्मी नाराण मंदिर, चामूंडा देवी मंदिर, चमेरा जील, गरम सडक, डल होजी सामुदाईक उध्यान विजिट करें इसके बाद आप रास्ते में ही अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच कर लें इसके बाद आप पंच पुला जर्ना जो कि डल होजी के सबसे प्रसिद परेटक आकरशनों में से एक है उसे देखने जाईए यह जर्ना देवदार के पेडों से घिरा हुआ है इसके बाद आप डल होजी में रॉक गार्डन विजिट करें इसके उपरांत आप अपनी होटल में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें इस प्रकार आपका चोथा दिन समाप्त होता है पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्लेकफास्ट करें तता होटल से या टेक्सी स्टेंड से धर्मशाला के लिए टेक्सी बुक करें इसके बाद आप होटल से चेक आउट करें तता धर्मशाला के लिए प्रस्थान करें डल होजी से धर्मशाला की दूरी लगभग 117 किलोमेटर है टेक्सी का किराया 2000 रुपे के करीब लगता है रास्ते में ही आप किसी अच्छे से धाबे पर भोजन कर लें यदि आप रास्ते में साइट सिंग करते हुए तथा रुकते रुकते हुए भी आएंगे तो आप 4-5 बज़ तक आराम से डलोजी से धर्मशाला पहुंच जाएंगे गोरतलभेकी डलोजी शहर अलग अलग उचाईयों के साथ उपरी और निचले डिवीजनों की रुप में बटा हुआ है निचला डिवीजन धर्मशाला शहर कहलाता है जबकि उपरी डिवीजन को मेकलोड गं इसके बाद आप पेदल पेदल धर्मशाला के बाजार तक घूमाईए इसके बाद आप अपनी होटल में डिनर करें तथा रेस्ट करें इस प्रकार आपकी यात्रा का पाचवा दिन समाप्त होता है चटवे दिन आप सुबह जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लें तथा होटल से या टेक्सी स्टेंड से धर्मशाला, मेकलोड गंज तथा आजपास के टूरिस्ट स्पॉर्ट्स घूमने के लिए टेक्सी बुक कर लें टेक्सी का किराया लगबग 2000 रुपे पड़ेगा सबसे पहले आप धर्मशाला का क्रिकेट इस्टेंडियम देखने जाएं यह स्टे इम चारो ओर से बरफीले पहाडों से गिरा हुआ है तता इसे दुनिया का सबसे खुपसुर्त क्रिकेट इस्टेडियम भी कहा जाता है यह स्टेडेम सुबह के समय बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है इसलिए सबसे पहले आप इसे ही देखने जाईएगा इसके बाद आप युद्ध स्मारक, जौला मुखी देवी मंदिर, भाक्सु फाल्स तता नामग्याल मठ हादी देखने जाए नामग्याल मठ में दलाई लामा रहते हैं नामग्याल मठ देखने के बाद आप किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच करें इसके बाद आप टेक्सी से मसरूर रॉक का टेमपल देखने जाए यहाँ टेमपल धर्मशाला से 32 किलोमेटर दूर है यहां आने जाने तथा इसे देखने में आपको लगबग तीन घंटे का समय लगेगा मसरूर राक का टेंपल बहुती सुन्दर जगह परिस्थी थे आप अपना टाइम मेनेजमेंट इस प्रकार कीजिएगा कि आप मसरूर राक का टेंपल देखने जा सके इसे धर्मशाला में हिंदूों की जन्नत भी कहा जाता है इसके बाद आप धर्मशाला में वापस आकर अपनी होटल में डिनर करें तथा अपनी होटल में रेस्ट करें इस प्रकार आपकी यात्रा का छटा दिन समाप्त होता है साथवे दिन आप सुबह अपने होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा चेक आउट करें इसके बाद आप बस स्टेंड अथवा एरपोर्ट पर टेक्सी से आ जाएं तथा अपने ग्रह नगर की ओर पस्थान करें यदि आप बस से यातरा कर रहे हैं तो धर्मशाला से दिल्ली की बस से दूरी लगबख 471 किलमेटर है तथा यातरा में लगबख 10 घंटे का समय लगता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली जाना चाहते हैं तो निकटम हवाई अड़ा धर्मशाला से लगबक 13 किलोमेटर दूर गगल में स्थी थे गगल हवाई अड़ा धर्मशाला को एर इंडिया स्पाइस जेट आदी की उड़ानों की मदद से दिल्ली से जोड़ता है एक बात और ध्यान रखें कि आप अपनी इस यातरा की शुरुआद धर्मशाला से भी कर सकते हैं जैसे आप अपने ग्रह नगर से सबसे पहले धर्मशाला आएं उसके बाद डलोजी जाएं वहाँ से खजियार जाएं तथा अंत में पठान कोट से वापस अपने ग्रह नगर की और प्रस्थान करें खजियार डलोजी तथा धर्मशाला की यात्रा करने के लिए मार्च से जून तक का समय आइडियल समय होता है खजियार डलोजी तथा धर्मशाला में इस समय न ज़्यादा ठन पड़ती है तथा न ज़्यादा गर्मी अब हम इस 7 दिन की खजियार डलोजी धरमशले यातरा की अदिकतम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का ट्रेन तथा बस का कुल किराया लगबग 5,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का टेक्सी का कुल किराया लगबग 11,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का होटल का किराया 7,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का भोजन का खर्च 12,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का साइट सींग तथा एक्टिविटी का खर्च लगबग 10,000 रुपे चार लोगों का खजियार डलोजी धर्मशाला में 7 दिन का अधिक्तम कुल खर्च लगबग 45,000 रुपे इसे चार से भाग देने पर प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 11,250 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 11,250 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए खजियार डलोजी धर्मशाला घूम सकते हैं यदि आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च केवल 7,000 रुपे ही आएगा तो अब इंतजार मत कीजिये जल्दी ही खजियार डलोजी धर्मशाला घूमने का प्लान बनाईए जदी आपको हमारी जानकरी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू